एकत्रवां रास्टे हिंदी दिवस आज हमारे इस इस्तानी विद्ध्याले में इस कारिकरम में सभी विराजे हुए मेरे शिक्षिक साथियों प्यारे बच्चों आपको इस हिंदी दिवस की आर्दिक शुब कामना है मैं इस कारिकरम के शुबारंब सुरुवात एक दो पंक्तियों शे करूँगा हिंदुस्तान की शान है हिंदी हम सब का अभिमान है हिंदी हम सब का अभिमान है हिंदी जन जन की भासा है हिंदी भारत मा की आसा है हिंदी भारत मा की आसा है हिंदी नानवन वच्चों जैसा की सुबह आपको प्रात्ना सबाम बताया गया आज ये की दिनी हिंदी दिश्तियों मना जाता है क्या मेहत्ता है इसकी और कितने वर्सों से मना त्यार है नानवन वच्चों जैसा की 14 सितंबर 1949 को भारत की स्विधान में हिंदी को राजबासा के रूप में स्विकार किया गया उसके बाद हिंदी भासा को 1953 में विश्व हिंदी दिवस की रूप में मनाना शुरू किया जो आज तक अनवर्थ जारी है आज हम इकत्रवा हिंदी दिश्ति मना रहे हैं पूरे देश में अपनी मातरी भूमी की माटी की महक के साथ मातरी भासा जो हम अपनी मां की दूद के साथ सीखते हैं उस हिंदी को आज किस मुकाम पे पहुँचाना है हम कितना उनको महत्वत समझते हैं हिंदी हमारी शान है हिंदी हमारी आन और बान है हिंदी हमारी जान है मैं इस कार्य कर्म को आगे बढ़ाने के लिए आपने अभी कुछ समय पहले एक निमन्द पर्तियोगिता में भाग लिया जिसका परिणाम गुरुजी की द्वार प्राप्त हो गया है इस निमन्द पर्तियोगिता में कक्षा च्छय में नीता कुमारी प्रथम कक्षा साथ में डिम्पल कुमारी एन प्रथम कक्षा आठ में देवी का प्रथम कक्षा नो में कृष्णा कुमारी प्रथम क्षक कक्षा दस में किर्ण कुमारी प्रथम और कक्षा ग्यारे में गोपी किसन प्रथम बच्चों एक बार जोरदार करतल धोनी से इन बच्चों का होस्ता बढ़ाएं आपके विचार, आपके उद्गार, आपकी शोच, उस सोच को आपने सब्दों में सजाया वास्तर में काबिले तारीफ है कि आपकी भाव, आपकी अभीवक्ति, हिंदी के प्रती किस प्रकार की है वो इससे जलक मिलती है अब मैं इस जो एक विच्च प्रतियुक्ता है और इस पीच रखा गया है उसको मैं आगे बढ़ाता हूँ तो मैं गुरुजे से निवेदन करूँगा कि कि प्रतियुक्ता के लिए बच्चों का चैन करें और उनना आगे बढ़ाएं हर साल 14 सितंबर को हम हिंदी दिवस के रूप में मनाते हैं हर साल हिंदी दिवस को बढ़ावा देने के लिए उदिशे से 1953 से हर साल 14 सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है आज हम एक खास दिन को मनाने के लिए यहां एक्तरित हुए हैं और वो खास दिन है हिंदी दिवस हम सबी ये तो जानते हैं कि बारत एक वीवित देशें सेनानी एक खेत बिन जुठा पड़ा था उबडखा बड़ बवत बड़ा था कोई चिड्या बीज उठा कर उड़ती उड़ती गई डाल पर हवा डराती धूप जलाती मिट्टी उसको खूब दबाती मिट्टी की गोदी महर कर सूरज की किर्णों में जलकर कहा बीज ने आया केला पर में डरूंगा भले अकेला कुछ दिन बिटते अंगूर पुटे कोमल कोमल पते पुटे अर बीरा घड़ी पलकरो मेलो रे ओतोरे संसा अर बीरा घड़ी पलकरो मेलो रे एडो रे अवसरियो पाच्छो नही रे मिले हो बाई रे एडो रे अवसरियो पाच्छो नही रे मिले रामे सरी का राजवी आया जुगरे माई ने लक्षमन सरी को भाई नही रे मिले हो बाई रे लक्षमन सरी को भाई नही रे मिले ओतोरे संसार बीरा घड़ी पलकरो मेलो रे एडो रे अवसरियो पाच्छो नही रे मिले हो बाई रे एडोरे अवसरियो पाच्छो नही रे मिले पाच्छो नही रे लक्षमन सरी को भाच्छो नही रे मिले